सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और साथ में ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि कोई भी वीडियो मिस ना।
हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका Medical Dost और मेरे इस Medical Dost चैनल में आप सभी लोगों का एक बार से फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में एक ऐसे ज़बरदस्त एंटीबायोटिक के बारे में आपको पूरी जानकारी दूंगा कि इस एंटीबायोटिक को आप किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं, इसके क्या-क्या फ़ायदे देखने को मिलते हैं, इसकी डोज क्या होते हैं, इसकी प्राइस क्या होती है, इसका कंपोजिशन क्या होता है और आप इसे कहां से खरीद सकते हैं। दोस्तों, इन बातों को जानने के लिए आप इस वीडियो में शुरू से अंत तक ज़रूर बने रहें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर भी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय ना गवाते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसे कि दोस्तों, आपको स्क्रीन पे एक स्ट्रिप दिख रहा होगा, जो कि फ़िलहाल मेरे पास छः टैबलेट है और ये टेन टैबलेट के एक स्ट्रिप में आता है। जिस एंटीबायोटिक के नाम की बात करें तो दोस्तों ये है Zedocef 200 Tablet, जिसे बनाती है दोस्तों मैकलियार्ड्स कंपनी, जो कि काफ़ी अच्छी और बड़ी कंपनी है। दोस्तों Zedocef 200 Tablet की कंपोजिशन की बात करें तो इसमें CefpodoximeProxtil इसमें 200 mg देखने को मिलता है। और दोस्तों ये 10 टैबलेट की स्ट्रिप की प्राइस की बात करें तो ये सिर्फ आपको एक सौ उनहत्तर रुपये में ईजिली किसी भी मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाता है। दोस्तों बात करें इस Zedocef 200 Tablet की तो दोस्तों ये एक एंटीबायोटिक है जो कि बैक्टीरियल संक्रमण को दूर करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। जैसे कि दोस्तों अगर आपको आरटीआई इंफेक्शन है, एसएसटीआई इंफेक्शन है, यूटीआई इंफेक्शन है, ओटिटिस मीडिया इंफेक्शन है, तो दोस्तों उन तरह की समस्या को आप ठीक कर सकते हैं इस एंटीबायोटिक की मदद से। आरटीआई इंफेक्शन दोस्तों रेस्पिरेटरी रेस्पिरेटरी ट्रैक इंफेक्शन जिसे बोला जाता है, जो कि श्वास के नली में ये इन्फेक्शन होता है। और इस इन्फेक्शन में दोस्तों गर्दन में जो है, गर्दन के नली में जो है आ, सूजन हो जाते हैं, इन्फेक्ट दाने निकल आते हैं, खाने पीने में दिक्कत होती है और कई बार ये इन्फेक्शन बढ़कर हमारे फेफड़ों में भी चला जाता है, जिसके चलते हमें बुखार आना, खांसी आना, निमोनिया की शिकायत हो जाना या फिर अस्थमा की शिकायत होना, इस तरह की समस्याएं देखी जाती हैं जब आरटीआई इंफेक्शन हो जाता है। तो दोस्तों आरटीआई इंफेक्शन में ये टेबलेट बहुत ही अच्छा वर्क करता है। मात्र कुछ दिनों के इस्तेमाल से आरटीआई इंफेक्शन आपका बिल्कुल ठीक हो जाता है। साथ ही दोस्तों अगर टॉन्सिल में किसी तरह का इन्फेक्शन हो जाता है, टॉन्सिल में सूजन हो जाता है, टॉन्सिल लाल हो जाता है, जिसके चलते आवाज़ आपका भारी हो जाता है, कुछ खा पी नहीं पाते, कुछ खाने पीने में दर्द होने लगता है, तो उन कंडीशन में भी इस Zedocef 200 Tablet का इस्तेमाल किया जाता है।
तो ये था दोस्तों आरटीआई इन्फेक्शन। अब बात कर लेते हैं दोस्तों S S T I infection, यानी कि skin soft tissue infection. Skin में दोस्तों ये इन्फेक्शन इस तरह से देखने को मिलता है कि आपकी स्किन में जगह जगह दाने निकल आते हैं, लाल लाल दाने, पीले पीले दाने, या स्किन रेड हो जाती है, स्किन में इचिंग की समस्या होती है, जिससे आपका स्किन काफ़ी ख़राब देखने में लगता है। तो दोस्तों ये स्किन इन्फेक्शन की समस्या को भी ठीक करने में काफ़ी मदद करता है। साथ ही दोस्तों ये एंटीबायोटिक जो है, अगर किसी तरह का चोट है, कट पीट गया है, उन तरह के घाव को भी सुखाने में ये एंटीबायोटिक काफ़ी अच्छा रोल निभाता है। साथ ही दोस्तों ये एंटीबायोटिक खांसी, जुकाम, सर्दी जुकाम, सांस फूलना, निमोनिया की शिकायत होना, अस्थमा की शिकायत होना, उन कंडीशन में भी इस एंटीबायोटिक का काफ़ी अच्छा रोल देखा गया है। दोस्तों ये एंटीबायोटिक जो है, अगर किसी व्यक्ति को फीवर की समस्या आती है, टाइफाइड का फीवर हो या वायरल फीवर हो, उन कंडीशन में भी इस एंटीबायोटिक का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा किया जाता है। इसके मात्र तीन दिन के ही इस्तेमाल से आपके पुराने से पुराने बुखार जो हैं जड़ से ख़त्म हो जाते हैं और आगे आपको दवा खाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। इतना बेस्ट ये एंटीबायोटिक काम करता है। साथ ही दोस्तों ये एंटीबायोटिक आंखों के इन्फेक्शन, मसूड़ों के इन्फेक्शन, कान में किसी तरह के फोड़े फुंसी हैं, कान से पानी आता है, कान में दर्द होता है, कान भारी भारी सा लगता है, उन कंडीशन में भी इस एंटीबायोटिक का इस्तेमाल किया जाता है। यानी कि कान के इन्फेक्शन को भी ठीक करने में यह अच्छा रोल निभाता है। साथ ही दोस्तों अगर कोई व्यक्ति आग वगैरह से जल जाता है, स्किन पूरी तरह से डैमेज हो जाती है, उन तरह की स्किन को सुखाने और फिर से री रिपेयर करने के लिए भी इस एंटीबायोटिक का इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही दोस्तों अगर किसी व्यक्ति को यूरिन इन्फेक्शन की शिकायत है, यानी कि मूत्र संक्रमण है, पेशाब रुक रुक के होती है, पेशाब में जलन होता है, पेशाब पीला होता है, पेशाब लाल होता है, उन कंडीशन में भी इस एंटीबायोटिक का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों एंटीबायोटिक एक है, लेकिन इसके फ़ायदे आपको अनेकों जगह पे देखने को मिलते हैं। दोस्तों ये थे इसके कुछ फ़ायदे के बारे में। अब बात कर लेते हैं दोस्तों ये 200 टैबलेट Zedocef किन के लिए आता है और इसका सही डोज क्या है। तो दोस्तों इसे बड़े लोगों में दिया जाता है, जबकि बच्चों के लिए इसका 100 डीटी टैबलेट भी उपलब्ध है। इसका 50 mg का आ, सिरप भी मार्केट में उपलब्ध है बच्चों के लिए। तो दोस्तों इसे 18 साल से ऊपर के बच्चों में दिया जाता है, यानी कि इसकी डोज जो है एक एक गोली सुबह शाम बीडी लेना होता है, खाना खाने के बाद इसे ले सकते हैं। और दोस्तों ये एंटीबायोटिक किस तरह से काम करता है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों इस एंटीबायोटिक को जो जब आप लेते हैं तो ये क्या करता है कि आपके बॉडी में जो बैड बैक्टीरिया होती है जिसकी वजह से आपके बॉडी को नुकसान होता है, आपके बॉडी में तरह तरह की बीमारियां होती हैं, उन्हें किल करता है। और गुड बैक्टीरिया जो कि आपके शरीर को रक्षा प्रदान करता है, आपको बार बार बीमार होने से बचाता है, या आप बीमार हो गए हैं तो जल्दी से सही करने में मदद करता है, तो उनके ग्रोथ को ये बढ़ाता है। ये गुड गुड बैक्टीरिया की ग्रोथ को बढ़ा देता है, जिससे बैड बैक्टीरिया खुद ब खुद किल हो जाती हैं, ख़त्म हो जाता है, जिससे आपको किसी भी बीमारी या इन्फेक्शन में राहत मिल जाता है। दोस्तों बात कर लेते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में। तो दोस्तों Zedocef 200 Tablet के साइड इफेक्ट कुछ खास नहीं है, लेकिन दोस्तों इसमें सेफोडॉक्सिम साल्ट डाला गया है। अगर इस साल्ट से आपको एलर्जी है तो उन कंडीशन में आप इसका इस्तेमाल ना करें। इसके लेने पे दोस्तों कुछ कॉमन साइड इफेक्ट होते हैं, जैसे कि स्किन का रेड हो जाना, स्किन पे इचिंग की समस्या होना, मुंह सूखना, घबराहट होना, पेट का खराब हो जाना या कॉन्स्टिपेशन यानी कि कब्ज कब्ज बनना, पेट में दर्द होना, इसी तरह के कुछ कॉमन साइड इफेक्ट होते हैं जो कि दोस्तों सभी लोगों को नहीं होता। और दोस्तों ये Zedocef 200 Tablet ये प्रेगनेंसी में भी सेफ होता है, लेकिन प्रेगनेंसी हो या कोई अदर डिजीज़ से आप ग्रस्त हैं तो उन कंडीशन में आप बिना डॉक्टर के सलाह से ना इस्तेमाल करें। डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें इस दवा को इस्तेमाल करने से पहले, क्योंकि दोस्तों ये एंटीबायोटिक है और आपका डॉक्टर ही बेहतर जानता है आपके बॉडी वेट को और आपके बॉडी बनावट को, और वो अपने हिसाब से इसकी डोज कितने दिन लेनी होती है वो डिसाइड करता है। तो ये था दोस्तों कंप्लीट जानकारी Zedocef 200 Tablet के बारे में। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें इसी तरह की और भी वीडियो देखने के लिए। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए।